ॐ नमः शिवाय। शिव सबके सहाय। Durlabh samgri की एक और अति दुर्लभ वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो बहुत खास है, तो इसे अंत तक अवश्य देखें। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा चैतन्य मंत्र दे रहा हूं जिसको सवा लाख जाप करने की आवश्यकता नहीं है। मात्र कुछ ही जाप में यह सिद्ध हो जाता है और आपके लिए कार्य करना शुरू कर देता है। यह इतना प्रभावशाली मंत्र है कि जो भी इसे जाप करेगा उसका कार्य बनेगा ही बनेगा। यदि सच्चे दिल से इसे जाप किया जाए तो हर हाल में व्यक्ति का काम बनता है। यदि कोई प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए इस मंत्र का जाप करेगा तो उसकी प्रेमिका चाहे कोसों दूर क्यों ना हो, वो उसके लिए दौड़ी चली आएगी। और यदि कोई प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए करे, अगर उसकी प्रेमिका छोड़ के उसे चली गई है, कोई बीच में आ गया है, किसी तरह का मनमुटाव हो गया है या किसी ने कुछ करा दिया है, तो बाबा पीर फकीर के पास जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। आप अपना इलाज स्वयं कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। इसीलिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और सारी जानकारी प्राप्त करें, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी गलत जानकारी से भी खतरनाक होती है। यदि ज्ञान हो तो पूर्णतः हो अथवा ना हो। यह वीडियो बहुत ही छोटी वीडियो है, इतनी खास लंबी नहीं है, और इसमें जो मंत्र बताए गए हैं ये भी बहुत छोटे मंत्र हैं जो कि बहुत तीव्र गति से काम करते हैं। हमेशा मैं आपको बताता हूं कि मंत्र जो होते हैं ध्वनि यानी उच्चारण के ज़रिए काम करते हैं, वाइब्रेशंस पे काम करते हैं। अक्सर लोग बोलते हैं मेरा मंत्र काम नहीं कर रहा या मेरे से काम नहीं हुआ। उसका एक सबसे बड़ा कारण यही होता है कि मंत्र की जो उच्चारण करने की शक्ति होती है उसमें यदि त्रुटि आ जाए, ज़रा सी भी उसमें खामी आ जाए, तो वह ठीक प्रकार से काम नहीं करेगा। मंत्र जाप करते हुए हमेशा मंत्र के उच्चारण का सही ध्यान रखें। यदि मंत्र का उच्चारण सही है तो आपका कार्य बन के रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो मैं आज आपको मंत्र देने वाला हूं ये होली के ऊपर है। यदि आप अपने बिछड़े हुए प्यार को पाना चाहते हैं या आपका प्यार आपसे रूठ गया है और आपने बहुत जगह अपना माथा फोड़ा फिर भी आपका काम नहीं बना, तो आपके लिए इस मंत्र को इस्तेमाल करना नितांत आवश्यक है।
सबसे पहले आपको गाय का गोबर लेना है और याद रहे वह गाय का गोबर हो, गाय के अलावा किसी भी गाय का ना हो। उदाहरण के तौर पे आप लाल गाय का ले सकते हैं या किसी और गाय का भी ले सकते हैं, लेकिन वह नहीं चलेगा। आपको सिर्फ देसी सफ़ेद गाय का लेना है और वही गोबर कार्य करेगा। गोबर सूखा हुआ हो तो भी कार्य करेगा और यदि गीला है तो भी कार्य करेगा। आपको देसी गाय का गोबर लेके आना है। अब ये गोबर कहाँ से मिलेगा, ये आपको खुद ढूंढना पड़ेगा। याद रखिए, कुछ चीज़ पाने के लिए कुछ मेहनत भी करनी पड़ती है। अगर आप सोचें कि पकी पकाई रोटी आपको मिल जाएगी तो ऐसा संभव नहीं है। आप सोचिए कि आपका प्यार वापस सिर्फ सोचने भर से आ जाएगा, तो इतनी शक्ति अभी हम सब में नहीं है। आपको गाय का गोबर लेना है और उसके ऊपर आपको गाय का ही घी डालना है। गाय का गोबर और उसके ऊपर गाय का घी डालिए और सात लौंग लीजिए। सात लौंग आपके किचन में आसानी से मिल जाएंगे, आपके रसोई में आप देखेंगे तो आपको लौंग आसानी से मिल जाएंगे, हर किसी को मिल जाएंगे। आपको सात लौंग लेने हैं और लौंग को अपने सर के ऊपर से सात बार घुमाना है क्लॉकवाइज, और सर के ऊपर से घुमाते हुए आपको मंत्र जाप करना है। ओम परी प्रयाम देवी भैरवी फट स्वाहा। इस मंत्र को जाप करना है अपने सर के ऊपर से लौंग को घुमाते हुए। सारे लौंगों को एक एक करके घुमाना है। एक लौंग को घुमाया, उसके बाद उसको गोबर में गाड़ दीजिए। दूसरे लौंग को घुमाया, उसके बाद उसको गोबर में गाड़ दीजिए। इस तरह से आपको एक गोबर की पिंडी में सात लौंग गाड़ देने हैं और 24 घंटे के बाद वह गोबर सूखने लग जाएगा या सूखना शुरू हो जाएगा। और जब वह गोबर सूख जाए तो उस गोबर को अपने दोनों हाथों से होलिका में, जहाँ पर भी होलिका बन रही हो वहाँ पर आप रख के आ सकते हैं। यदि आपको शर्म आती है या आपको लगता है कि कोई मुझे देख लेगा, मैं नहीं जा सकती, तो ऐसे में आपको उसको अपने घर पे रखना है और जिस दिन होली का दहन हो रहा हो उस दिन होलिका में चुपचाप से जाकर रख दीजिए और वो जल जाना चाहिए। एक बार अगर वो जल गया तो इस संसार में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो आपका काम होने से रोक दे। ये इतना प्रचंड और तीव्र vashikaran होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। बड़े से बड़ा मुस्लिम भी इसको नहीं काट सकता, कोई भी आपको चैलेंज नहीं कर सकता अगर आपने यह गोबर जला दिया तो। हमारे पास लाखों की संख्या में लोगों के कॉल आते हैं जिनके काम बनते हैं और हमें शुक्रिया अदा करते हैं।
लेकिन हम ही उपस्थित नहीं होते, पूजा में इतने व्यस्त होते हैं कि हर किसी का कॉल उठाना संभव नहीं होता। फिर भी हमने एक कॉल उठाया और वो क्या कहते हैं, उनकी कहानी सुनते हैं उन्हीं की ज़ुबानी। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, क्या नाम है आपका?
गुरुजी नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार। क्या नाम है आपका?
बेबी।
अच्छा, तो क्या काम बन गया आपका बताइए?
गुरुजी मैंने आपका ताले वाला उपाय किया था।
ठीक है।
तो मेरी बेटी के पास बेबी हुआ है बेटा।
अच्छा।
तो मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। गुरुजी मैं आपका किस तरह thanks बोल करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा आज।
अच्छा, अच्छा। कितने टाइम से आप मतलब ये प्रोसेस कर रहे थे या कैसे?
दो साल से।
अच्छा, तो दो साल से बच्चा नहीं था?
हाँ। नहीं जी, दो साल बेबी नहीं हुआ था उसके पास।
ठीक है, फिर हमारी वीडियो कब देखी आपने?
दो साल पहले ही देखी थी गुरुजी आपकी वीडियो।
अच्छा, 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 अच्छा।
हाँ जी।
तो ये उपाय कब किया था आपने?
गुरुजी जैसे मैंने आपकी वीडियो देखी, मैंने नेक्स्ट डे ये वीडियो उपाय कर दिया था।
अच्छा, अच्छा। और इसमें कितना मतलब प्रोसेस में क्या-क्या किया था आपने वो बताइए ताकि सभी लोग जान सकें कि आपने कैसे किया।
गुरु प्रोसेस में गुरुजी जैसे आपने बताया था कि पुराने मकान में या किसी भी विंडो में आप ताला लगा दीजिए और अपनी एक विश मांग लीजिए।
हम्म हम्म। हम्म
गुरुजी मैंने वैसे ही किया।
हम्म
पहले मेरी बेटी के पास बे, बेटी हुई, अब बेटा हुआ है।
हम्म। अरे भाई, ये तो बहुत ही अच्छी बात है।
हाँ जी गुरुजी बहुत मैनी मैनी thanks आपका, मेरे पास शब्द नहीं है आपका thanks करने के लिए।
मतलब विश्वास हो गया आपको। आप जी बिल्कुल बिल्कुल। जी, हमें भी अच्छा लगता है और देखिए शुक्रिया अदा भगवान का करिए, वही सबके पालनहार हैं, हम तो सिर्फ एक माध्यम है।
हाँ जी।
और अब कैसा लग रहा है आपको, मतलब यकीन हो गया आपको कि हमारी वीडियो वाकई में काम करती हैं?
हाँ जी, बहुत ज्यादा गुरुजी, मुझे तो फर्स्ट टाइम जिस दिन मैंने आपकी वीडियो देखी थी ना, मुझे उसी दिन यकीन हो गया था कि मेरा काम जरूर होगा।
अच्छा, और जो लोग मेहनत करते हैं, जिनके काम नहीं बन पा रहे हमारी वीडियो देखकर भी, उनके बारे में क्या कहना चाहोगे?
हाँ जी।
जो लोग बीच में ही छोड़ देते हैं।
नहीं, उनको भी गुरुजी विश्वास करना चाहिए,
जी जी जी।
हर चीज का टाइम होता है।
हम्म, मैं भी यही कहता हूँ उनको। लोग सोचते हैं कि तुरंत काम हो जाए, तो ऐसे नहीं होगा।
नहीं गुरुजी नहीं, यहाँ पे उनकी सोच थोड़ी गलत है, विश्वास कीजिए सब काम होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप खुश हैं ना अभी?
गुरुजी बहुत खुश हूँ मैं।
बस बस, देखिए जब आप लोग खुश हो जाते हैं तो हमें भी अंदर से खुशी मिलती है और हमारा मकसद ही यही है कि आप लोगों तक खुशी पहुंचाना, आपके रुके हुए काम को पूरा कर देना।
बस अब हाँ बस गुरुजी मैं अब ये चाहती हूँ कि दोनों बच्चे स्वस्थ और हेल्दी रहे।
बिल्कुल बिल्कुल, आप चिंता मत करिए, आप वीडियो देखिए और उसमें कोई भी वीडियो देखिए जिसमें आपको बताया जाए कि हेल्थ के लिए या स्वास्थ्य के लिए कोई उपाय बताया जाए, उस उपाय को करिए तो आपकी हेल्थ, आपके बच्चों की भी हेल्थ हमेशा अच्छी बनी रहेगी।
ठीक है
जी, बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके। प्रणाम।
जी, प्रणाम।
देखा आपने किस प्रकार से इनके काम बन गए। अब इनके काम बने हैं तो आपके भी काम बनेंगे। सिर्फ आपको ज़रूरत है विश्वास करने की, एकमात्र विश्वास। यदि पूर्णतः विश्वास होगा तो आप किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक कर सकते हैं। अधिकतर कार्य आधे रह जाने की एक यही वजह होती है कि हमारा विश्वास कहीं डगमगाने लगता है। कहते हैं यदि विश्वास की पहली सीढ़ी चढ़ी जाए तो बाकी सीढ़ी देखने की आपको आवश्यकता नहीं है, वह स्वयं आपको दिखने लग जाती हैं। सिर्फ आप एक विश्वास करके ये मेरा ये छोटा सा उपाय करिए और उसके बाद मैं ये आपसे दावा करता हूं कि परिणाम हैरतअंगेज होंगे, नतीजे नदारत होंगे। बस आपको थोड़ा सा सब्र।